नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश टीजीटी कमीशन की। दोस्तों, इसमें हम लोग स्पेशल टारगेट कर रहे हैं टीजीटी आर्ट्स कमीशन को, लेकिन ये दोस्तों जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उन सभी के लिए रेलिवेंट रहेगी। और दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ, आपको यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसी वीडियो मिल जाएंगी जो हिस्ट्री से रिलेटेड होंगी, मास्टर वीडियो होंगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे हम लोग उन स्पेशल चीजों को कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी। और यहाँ पे हम लोग बेसिक्स से लेके एडवांस लेवल तक जाएंगे और कोशिश करेंगे कि आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करें। दोस्तों हिस्ट्री की फर्स्ट क्लास है ये, तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे इतिहास किसे कहते हैं, हिस्ट्री किसे कहते हैं दोस्तों। तो इतिहास जो शब्द है ये इति, ह और आ से मिलकर बना हुआ है, जिसका अर्थ ये होता है कि ये निश्चित था। तो इतिहास के बारे में आप लोगों को बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक पढ़ाया जाएगा और इसमें इतिहास शब्द को हमने देख लिया है, जिसका अर्थ ये होता है कि ये निश्चित था। अब आगे बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे आ, हमारे पास हिस्ट्री जो आप लोग शब्द यूज करते हैं, हिस्ट्री यूनानी भाषा का शब्द है। यह प्रश्न आ सकता है कि हिस्ट्री किस भाषा का शब्द है, तो हिस्ट्री यूनानी भाषा का शब्द है या फिर ग्रीक भाषा का शब्द है। और दोस्तों ये जो शब्द बना हुआ है ये हिस्टोरियस से बना हुआ है, तो इस चीज को भी आप लोगों ने बिल्कुल ध्यान से देखना है, क्योंकि जब आप लोगों का बेसिक ठीक नहीं होगा तो आप लोग जो अब जब बेसिक क्वेश्चंस भी आप लोग सही तरीके से सोल्व नहीं कर पाएंगे। और इसका मतलब ये होता है अन्वेषणों से प्राप्त ज्ञान, मतलब इन्वेस्टिगेशंस के थ्रू नॉलेज को एक्वायर करना है। और दोस्तों ये पास्ट से रिलेटेड स्टडी होती है। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा है कि जो हिस्ट्री शब्द है ये यूनानी भाषा का शब्द है और ये हिस्टोरियस से बना हुआ है, और इसमें जो नॉलेज आप लोग प्राप्त करते हैं ये इन्वेस्टिगेशन के थ्रू आप लोगों को नॉलेज मिलता है। यूनानी जो लोग थे दोस्तों वो इतिहास के लिए हिस्ट्री शब्द का प्रयोग करते थे और जिसका अर्थ होता था बुनना। तो यहाँ पे आप लोगों ने ये चीजें देख ली हैं। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों हेरोडोटस जो थे, जिनको इतिहास का फादर कहा जाता है, जिनको इतिहास का पिता कहा जाता है, इन्होंने हिस्टोरिका नामक एक किताब लिखी थी, पुस्तक लिखी थी, जिसमें कि इन्होंने पहली बार हिस्ट्री शब्द का प्रयोग किया। तो इतिहास के फादर या इतिहास के जनक या इतिहास के पिता किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को कहा जाता है। उन्होंने जो पुस्तक लिखी उसका क्या नाम है? उसका नाम है हिस्टोरिका, और इसमें ही इन्होंने पहली बार हिस्ट्री शब्द का प्रयोग किया है। दोस्तों जो इनका इतिहास का जो विषय था वो क्या था? पेलोपोनेसियन युद्ध। तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपके पास जो हेरोडोट हेरोडोटस हैं, जिनको इतिहास का जनक कहा जाता है, ये किसने कहा था? तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ये सिसरो जो कि एक फिलोसफर थे, रोमन फिलोसफर थे, उन्होंने हेरोडोटस को इतिहास का जनक कहा है। दोस्तों हेरोडोटस जो थे वो यूनान के प्रथम इतिहासकार थे।
और ये एक अच्छे भूगोलवेत्ता भी थे, भूगोल के बारे में भी इनको काफी ज्यादा नॉलेज था। संस्कृत में इनका नाम क्या है? संस्कृत में इनका नाम हरिदत्त है। दोस्तों यहाँ पे एक आपके पास डेफिनेशंस आ रही है। इतिहास क्या है? इतिहास अतीत वर्तमान के बीच एक अनंत संवाद है। दोस्तों जो आपका पास्ट है, जो आपके पास प्रेजेंट है, उसके बीच में जो कन्वर्सेशन है वही आपके पास क्या है? इतिहास है। ये किसने कहा था? यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं एडवर्ड हेलेट कैरी के द्वारा ये कहा गया था। भारतीय इतिहास को समझने के लिए हम लोग दोस्तों इसको तीन भागों में देख लेते हैं। ये तीन भाग आपके पास क्या हो सकते हैं? जैसे भारतीय इतिहास को अंडरस्टैंड करने के लिए अपनी सुविधा के लिए, जिसमें कि प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत की बात करेंगे। तो भारतीय इतिहास को समझने के लिए हम लोग इसे तीन चीजों में देखेंगे, एक तो प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत। बिल्कुल डिटेल में जाएंगे, हर चीज आपको समझाने की कोशिश की जाएगी। दोस्तों प्राचीन भारत को जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि आपके पास भारतीय इतिहास को समझने के लिए हमने इसे तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आपके पास आधुनिक भारत, एशियन हिस्ट्री, मेडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री। लेकिन दोस्तों जो प्राचीन भारत है उस, उस इतिहास को हम लोग कैसे जान सकते हैं कि उस, उस समय लोग क्या खाते थे, क्या पीते थे, किस तरह से रहते थे, किस तरह का जीवन व्यतीत करते थे। अगर आप लोग देखें अभी आप लोग रहते हैं तो आपका भी पास्ट बनेगा और फ्यूचर में जाके दोस्तों हमारी भी हिस्ट्री बनेगी, हमारे हमारे बारे में भी पढ़ा जाएगा कि वहां पे उस समय लोग क्या करते थे, क्या खाते थे। सेम दोस्तों हमारे साथ भी ऐसा है कि जो हमारा पास्ट का समय है उस समय लोग क्या करते थे, क्या खाते थे, क्या पढ़ते थे, क्या उस समय किताबें थी या फिर नहीं थी, किस तरह का ये जीवन व्यतीत करते थे, किस तरह का उनका जो जीवन था वो स्पेंड होता था, उनकी आजीविका का क्या साधन था। तो इन सभी के बारे में हमें जानकारी कैसे प्राप्त होती है, तो यहां से सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों धार्मिक साहित्य या फिर धार्मिक ग्रंथों के थ्रू। दोस्तों जो धार्मिक साहित्य है ये दो टाइप से है। दो टाइप से क्या है, एक तो ब्राह्मण ग्रंथ है, दूसरा गैर ब्राह्मण ग्रंथ है। ब्राह्मण ग्रंथ जो थे दोस्तों वो ब्राह्मणों के द्वारा रचित किए गए थे और गैर ब्राह्मण ग्रंथ आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि जैन ग्रंथ हो सकता है, बौद्ध ग्रंथ हो सकते हैं। फिर कुछ आपके पास ऐतिहासिक ग्रंथों के थ्रू भी आप लोगों को पास्ट के बारे में जानने का मौका मिलता है। फिर दोस्तों यहाँ पे विदेशियों, विदेशी जो यात्री थे, यहाँ पे इंडिया में बहुत सारे ऐसे विदेशी यात्री आए हैं जिन्होंने अलग-अलग तरीके से डिस्क्रिप्शन दिया है, कुछ किताबों के थ्रू दिया है, कुछ उन्होंने कुछ लेख लिखे हैं। उस तरह से हम लोग जो विदेशी, जो फॉरेन के दोस्तों जो यहाँ पे आए थे, यात्री आए थे, उन्होंने भी यहाँ पे चीजों को डिस्क्राइब किया है। पुरातात्विक स्रोत के द्वारा भी हम लोगों जानने की कोशिश करेंगे कि प्राचीन भारत का इतिहास किस तरह का रहा है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं ब्राह्मण ग्रंथ की। दोस्तों ब्राह्मण ग्रंथ जो थे वो सरल गद्य भाषा में लिखे जाते थे और ब्रह्म का अर्थ होता है यज्ञ। दोस्तों यज्ञों का प्रतिपादन करने वाले ग्रंथों को ब्राह्मण ग्रंथ कहा जाता है। ब्राह्मण ग्रंथ क्या होते थे, उसमें यज्ञ जो होते थे दोस्तों उसमें मंत्रों का उच्चारण किया जाता जाता था और उसमें जो ब्राह्मणों के द्वारा जो ग्रंथ लिखे जाते थे उन्हीं को हम लोग ब्राह्मण ग्रंथ कहा कहते हैं। दोस्तों ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन से हैं? तो ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे प्राचीन ग्रंथ क्या है? वेद है। तो वेदों के संकलनकर्ता दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं, वेदों के जो संकलनकर्ता थे उनका नाम था महर्षि कृष्ण देवपायन वेदव्यास को माना जाता है। तो वेदों के संकलनकर्ता महर्षि कृष्ण देवपायन वेदव्यास को माना जाता है। अब बात करते हैं आगे दोस्तों, हमारे पास वेद क्या है? दोस्तों वेद जो है वो ज्ञान है, ठीक है। इसका क्या अर्थ है? वेद का क्या अर्थ है? ज्ञान है। ये चार प्रकार के हैं दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं। एक तो ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है और अथर्ववेद है। यहां से सीधा प्रश्न बनता है कि सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो दोस्तों सबसे पुराना वेद जो आपके पास है वो ऋग्वेद है, इस, इसे भी हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। और सबसे बाद का अगर आप बात करेंगे तो सबसे बाद का जो वेद है दोस्तों, जो सबसे लास्ट में जोड़ा गया वो अथर्ववेद है। अब इनको हम लोग डिटेल में एक्सप्लेन कर देते हैं। ऋग्वेद दोस्तों यहां से भी प्रश्न बनते हैं। ऋग्वेद की बात करेंगे, ऋचाओं के ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहते हैं। दोस्तों ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? दोस्तों ऋग्वेद में दस मंडल हैं। सूक्त कितने हैं? जैसे जो प्रार्थनाएं गाई जाती थी उसमें तो वो एक हजार अट्ठाईस थी और दस हजार चार सौ बासठ इसमें ऋचाएं हैं। दोस्तों जो ऋचाओं को पढ़ते थे, ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषियों को क्या कहते थे? होत्री। तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ऋग्वेद के दसवें मंडल में चार वर्णों के बारे में बताया गया है, जिसमें कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के बारे में बताया गया है। दोस्तों यहां पे ब्राह्मण को ब्रह्मा के मुख से और इस तरह से क्षत्रियों को दोस्तों बताया गया है। और फिर आपके पास जो शूद्र है दोस्तों उनको पैरों के थ्रू बताया गया है कि उनका जो उद्भव उद्भव है वो उस तरह से हुआ है। दोस्तों ये चीजें यहाँ पे बताई गई है, लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि दसवें मंडल में चार वर्णों के बारे में बताया गया है। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र है, तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए कि ऋग्वेद में कौन से मंडल में गायत्री मंत्र के बारे में बताया गया है, तो तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र के बारे में बताया गया है। और ये जो गायत्री मंत्र है ये सावित्री जो देवी है दोस्तों उसको समर्पित है। अब बात करते हैं यजुर्वेद की। तो दोस्तों यजुर्वेद जिसका मतलब क्या होता है? त्याग करना या फिर पूजा करना। अब आप लोग जो किताबें पढ़ते हैं दोस्तों, हो सकता है कि उसमें इस तरह से चीजें एक्सप्लेन ना की गई हो, लेकिन यहां पे आपको डिटेल में चीजें बताई जाएंगी ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। दोस्तों वेद जिसका मैंने आपको पहले बता दिया, जिसका अर्थ होता है ज्ञान, नॉलेज। ये दोस्तों ये जो आपके पास यजुर्वेद है ये गद्य और पद्य दोनों में है, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष दोनों में है दोस्तों ये। और इसके जो जो इसका पाठ करता है तो उसे क्या कहा जाता है? अद अदब रियु। तो ये भी आप लोगों ने यहां पे देख लेना, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सामवेद को दोस्तों, सामवेद भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। सीधा प्रश्न होगा किस वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है? तो सामवेद को कहा जाता है। यहां से जो इसका सामवेद का जो अर्थ है इसे ही देख लेते हैं ताकि आप लोगों को ये याद ना रखना पड़े। सामन जिसका अर्थ होता है गीत, और वेद जैसे मैंने बता दिया ज्ञान। तो सामवेद चारों वेदों में सबसे छोटा है। तो यहां पे सामवेद का मैंने मतलब बता दिया, सामवेद का जो अर्थ है वो गीत ज्ञान, ठीक है, गीतों के बारे में ज्ञान। तो सामवेद जो है वो चारों वेदों में से सबसे छोटा है। सामवेद में 1875 छंद है, जिसमें कि 75 छंदों को छोड़कर बाकी जितने भी छंद हैं दोस्तों वो ऋग्वेद से लिए गए हैं। यज्ञ अनुष्ठान करने के लिए मंत्रों का संकलन है और इसमें पाठ्यकर्ता को उदात्री कहते हैं। तो जितने भी यज्ञ अनुष्ठान होते हैं दोस्तों उसमें जो मंत्रों का संकलन किया गया है, कलेक्शंस किया गया है, वो उसके जो पाठ करता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उदात्री। तो ये चीजें आप लोगों ने देखनी है कि जो ऋग्वेद के ऋग्वेद का जो पाठ करता है, जो उनके ऋचाओं का संकलन करता है, उसको क्या कहते हैं। इस तरह से यहाँ पे आपने सब कुछ जो अब देखना है, याद भी रखना है और इसकी रिवीजन भी करनी है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज हम लोग यहाँ पे देखते हैं अथर्ववेद की। दोस्तों अथर्ववेद क्या है, ये कन्याओं के जन्म की निंदा करता है। इसमें सभा और स्मृति को प्रजापति की दो पुत्री कहा गया है। सीधा प्रश्न होता है किस वेद में प्रजापति की दो पुत्री कहा गया है? दोस्तों सभा और स्मृति को कहा गया और ये अथर्ववेद में कहा गया है। अथर्ववेद जो है वो सबसे लास्ट में जोड़ा गया, पहले तो इसे नहीं जोड़ा गया था, बाद में इसे जोड़ा गया था। अथर्ववेद को ब्रह्मवेद भी कहा जाता है। किस वेद को ब्रह्मवेद कहा जाता है? तो वो अथर्ववेद को ब्रह्मवेद कहा जाता है। अथर्ववेद के जो रचयिता है अथर्वा ऋषि को माना जाता है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज अभी यहां पे आ रही है, इस वेद में तंत्र मंत्र, जादू टोना, शाप, वशीकरण, प्रायश्चित, औषधि, अनुसंधान, विवाह, प्रेम, राजकर्म आदि मंत्रों को बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया है, मैंने आपको चार वेदों के बारे में बताया है और अभी तक हम लोग ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में ही पढ़ रहे हैं। ये दोस्तों पहली क्लास थी, इसमें कुछ चीजें आपको इंट्रोडक्शन में बताई गई हैं। जैसे जैसे अगर आपको ये क्लासेस पसंद आएंगी, कंटेंट पसंद आएगा, हम लोग वैसे वैसे क्लासेस लेके आएंगे। और आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि इस तरह का जो आपको यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइड करवाया जा रहा है, क्या ये आपके लिए बेनिफिशियल है या फिर आपको अच्छा लग रहा है, क्या इन क्लासेस को कंटिन्यू किया जाए या फिर नहीं किया जाए। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, दिल से।